नमस्कार दोस्तों, मैं विपिन कुमार मौर्य और मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको सब्जियों की सीरीज में जो है एक टमाटर का चित्र बनाना सिखाऊँगा, जो कि बहुत ही आसान तरीके के साथ है और जहाँ तक हो सके आप हमारे साथ बनाने का प्रयास करें। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस ड्राइंग को बनाना बहुत ही आसान तरीके के साथ सीख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना है, इस प्रकार से पेज के बीचों बीच में हम इस प्रकार से एक गोला बनाएंगे। आप प्रकाल की सहायता से भी गोला बना सकते हैं यदि आप बनाना चाहें तो। पहले हमें हल्का हल्का बना लेना है। हम थोड़ा डार्क कर रहे हैं क्योंकि आप सभी को दिखाई पड़ना चाहिए। इस प्रकार से हम एक गोला बना लेंगे। फिर हमें क्या करना है, इसका डंठल बनाना है यहाँ पर। तो इस प्रकार से दो छोटी छोटी लाइनें बना लेंगे और इसको ऊपर से इस प्रकार गोल कर देंगे। फिर हमें क्या करना है, इसकी जो पत्तियां होती हैं डंठल के पास उनको बना लेंगे इस प्रकार से। बहुत ही प्यारा तरीका है, एक बार आप सभी लोग बहुत देखें ज़रूर। यदि आप इस वीडियो को ध्यान से दे, देखेंगे तो क्लियर है आप लोग टमाटर बनाना बहुत ही आसान तरीके के साथ सीख सकते हैं इस प्रकार से। ये हमारा इसका जो है डंठल बन गया। अब हमें क्या करना है, टमाटर में जो भाग हमारे होते हैं वो एक जैसे नहीं होते हैं, कहीं कहीं पर उभरा हुआ, कहीं हल्का। तो इस प्रकार से हम थोड़ा गोले से ऊपर निकालेंगे यहाँ और इसको थोड़ा सा अंदर तक ले आएंगे इस प्रकार, और इसको इस प्रकार से ला करके और यहाँ पर इसको इस प्रकार से ला के मिला देंगे और इसको यहाँ से इसी प्रकार मिला देंगे। ये हमारा टमाटर की हमारे आउटलाइन बन गई। अब हमें क्या करना है, इसके भाग को शेड देना है। तो शेड देने के लिए सबसे पहले हम हम तो मार्कर से शेडिंग कर, मार्कर से शेडिंग देंगे। आप सभी को जो है पेंसिल से शेड देना है, बिल्कुल सेम जिस प्रकार से मैं मार्कर से दे रहा हूँ। सबसे पहले हम इसकी आउटलाइन कर लेंगे। तो आउटलाइन करने के लिए हमें क्या करना है, कोई भी अपनी पेंसिल जो सबसे डार्क हो, डार्क पेंसिल में सबसे डार्क पेंसिल जो होती है वो नाइन बी या एट बी या टेन बी होती है। तो सबसे पहले हम, अगर हमारे पास टेन बी है तो टेन बी का इस्तेमाल करेंगे, अगर टेन बी नहीं है तो हम एट बी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर एट बी नहीं है तो हम हमारी जो भी पेंसिल हमारे पास है उससे थोड़ा प्रेशर देकर काम चला सकते हैं। अब इसके हम डंठल की इस प्रकार से इसको बना लिया। अब इसकी ये पत्तियाँ बना ली हमने। बहुत ही प्यारी ड्राइंग बन करके तैयार होगी। आप सभी लोग देख करके एक बार बनाने की कोशिश ज़रूर करें। ये हमारे टमाटर का जो है टेमना भी बन गया या डंठल भी बन गया, जो हिस्सा पेड़ में लगा रहता है। अब हम इसकी शेडिंग करेंगे। तो शेडिंग करने के लिए जैसे कि हम सेब वगैरह में करते थे, तो इस भाग को टमाटर में आपने अगर देखा होगा तो कहीं-कहीं पर ज़्यादा डार्क रहता है या कह सकते हो उभरे हुए भाग होते हैं। तो इस प्रकार इसको दिखाने के लिए इसको डार्क करेंगे यहाँ पर शेडिंग हम, और जैसे जैसे हम करेंगे हल्की करेंगे, आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे हम इसको हल्का रखेंगे। सेम हमको इसी प्रकार से पेंसिल से भी स्ट्रोक लगाने हैं। हम डायरेक्ट जो है आपको मार्कर से बता रहे हैं शेडिंग करना, और आपको इसकी शेडिंग सेम जैसे हम कर रहे हैं इसी प्रकार से पेंसिल से करनी है। जिस प्रकार से हम स्ट्रोक दे रहे हैं इसी प्रकार से आपको भी स्ट्रोक देने हैं। अब इसके इधर की शेडिंग, तो इधर की शेडिंग हल्की रहेगी क्योंकि इधर से हमारा प्रकाश आ रहा है, लाइट्स पड़ रही हैं, तो इसकी ए शेडिंग हमारी हल्की रहेगी, बहुत ही बारीक सी। अब यहाँ पर भी हल्की हल्की हम शेडिंग देंगे, ये भाग जो है। अब इधर की शेडिंग तो यहाँ पर डार्क रहेगी, जैसे जैसे हम बीच में आएंगे ये शेडिंग हल्की होती चली जाएगी और यहाँ पर इसकी इस प्रकार से शेडिंग कर देंगे हम। इस प्रकार से हम आसान तरीके से और अच्छे बेहतर तरीके से टमाटर को बना सकते हैं।
ये हमारा टमाटर बन करके तैयार हो गया। अब इसकी हम डंठल की शेडिंग कर लेंगे हल्की हल्की, और जो इसके अंदर की पत्तियाँ हैं उनमें शेडिंग हल्की सी बारीक सी इस प्रकार से। यह हमारा बहुत ही प्यारा और सुंदर सा टमाटर बन करके तैयार हो गया है। आप इसी प्रकार से बहुत ही सुंदर और आसान तरीके से टमाटर को बना सकते हैं। धन्यवाद।